करे कि the sum of first n two n three n terms of an AP जो है S one, S two, S three दे रखा है, तो शो करना है कि एस थ्री जो होगा that equals to three under bracket S two minus S one के बराबर होगा। तो एक काम कर लेते हैं, मान लेते हैं कि भाई एपी का जो पहला टर्म है ए है, ठीक है, और कॉमन डिफरेंस जो है वो डी है, ये आप तो खुद लिख लीजिएगा, ठीक है, एपी है। तो सबसे पहले आप एस वन निकालो। एस वन जब निकालोगे, ठीक है, तो आप क्या करोगे, sum of first n two n three n terms of an AP जो है B S one S two S three दे रखा है ना, तो पहले एन टर्म्स का जो है एस वन दे रखा है, तो मान मतलब कि कह रहा है कि एन बाई टू और ये क्या है टू ए एन प्लस क्या है एन माइनस वन डी है। ये समझ में आ गया, the sum of first n S one दे रखा है ना, यानी कि एस एन जो है ना, आप ऐसे लिखो तो आपको बिल्कुल कंफ्यूजन नहीं होगा। चलो और थोड़ा आसान कर दे रहा हूं। सम फर्स्ट एन यानी कि एस एन जो है ना वो आपके पास एस वन के बराबर है ना, तो मतलब कि एन बाई टू और ब्रैकेट में ले लो यहाँ पे टू ए एन प्लस क्या हो गया n minus one d equals to S one हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद sum of first S two n दे रखा है, ये आपके पास एस टू के बराबर है, तो S two n S two के बराबर है, तो इसका मतलब हो गया कि this implies a two n by two, ठीक है, टू एन बाई टू होगा और ए टू ए एन प्लस यहाँ पे two n minus one d होगा और ये आपके पास एस टू के बराबर हो गया। तीसरा आ जाए, आप टू एन बाई टू में टू काट भी सकते हो, कोई बात नहीं। अब ये फर्स्ट हमारे पास ये कंडीशन था एस वन के बराबर, अब हम या, अब हमारे पास ये आ गया एस वन और यहाँ आ गया हमारे पास एस टू। अब कह रहा है कि एस और थर्ड में कह रहा है कि थ्री एन जो है, एस थ्री एन जो है वो एस थ्री के बराबर है, तो यानी कि ए थ्री एन बाई टू हो गया और उसके बाद टू ए एन प्लस क्या हो गया three n minus one d जो है ना वो एस थ्री के बराबर आ गया, ठीक है। अब तीसरा हमारे पास ए आ गया, तो तीनों हमने condition S one S two S three निकाल लिया। अब कंडीशन था कि S two minus S one, यहाँ पर राइट में चेक कर लो। तो अब क्या करते हैं, S two minus S one check करते हैं हम पहले। तो एस टू हमारे पास क्या है टू एन बाई टू और यहाँ पे हो गया two a n plus two n minus one d, ये एस टू था। फिर माइनस क्या करेंगे, एस वन करेंगे, तो एस वन आपके पास था n by two, n by two और यहाँ हमारे पास मिलेगा two a plus, two a plus क्या हो जाएगा n minus one a d के बराबर आ जाएगा।
ठीक है, अब जरा इसको हम आराम से सॉल्व करते हैं। पहले तो, तो पहले आप इसको सॉल्व करो, सॉल्व करके यहां पे देखो टू और टू काट दो, कोई दिक्कत नहीं है। तो एन, अब इसको जरा ब्रैकेट को two a and plus two n d and minus d ले लो। चलो माइनस एन बाई टू रहने दो अभी यहां पर, ये आ गया two a and plus n d और माइनस डी लो। नॉर्मल सब्ट्रैक्शन जैसे करते हैं हम उसी तरीके से यहां भी कर लेंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। ठीक है, तो अब यहां पर देखो two a plus two n d minus d है और यहां पर तो एक काम करते हैं हम यहां पर, अच्छा एक काम और आप करो, ठीक है, इस टू को काटो नहीं, अभी काटो नहीं तो और ज्यादा आसान हो सकता है। बोलो क्या आसान हो सकता है, इसको टू एन बाई टू कर लो, ठीक है, ऐसे ही रहने दो। अब देखो दोनों में टू एन बाई टू में एन बाई टू में एन बाई टू कॉमन आ रहा है ना, आ रहा ना कॉमन, इसको कॉमन ले लो भाई। तो यहां पे टू बचा, तो टू ब्रैकेट में क्या आएगा, टू ए एंड प्लस आ रहा टू एन डी और माइनस डी आ रहा है, और माइनस एन बाई टू तो कॉमन ही ले लिया, यहाँ पे two a plus n d minus d आ गया ब्रैकेट। समझ में आया? हमने टू काटा नहीं यहाँ पे, n by two n by two common निकल गया। जब एन बाई टू कॉमन लोगे तो यहाँ तो टू आ जाएगा, ठीक है, देखो यहाँ पे टू आ जाएगा, two n d minus d तो ब्रेक कर लिया ब्रैकेट को, एन डी माइनस डी ब्रैकेट को ब्रेक कर लिया। अब n by two n by two common लेते हैं, यहाँ पे two under bracket two a plus two n d minus d बच गया, और एन बाई टू तो कॉमन था तो minus two a plus n d minus d बच गया। अब यहाँ पर एन बाई टू हो जाएगा। अब यहाँ पे देखो four a and plus four n d minus two d आएगा, और minus two a minus n d और माइनस माइनस प्लस क्या आएगा यहाँ पे, ठीक है, टू टू जा फोर ए, टू टू जा four n d minus two d minus two a minus n d और ये प्लस डी आ जाएगा बच्चों, है ना। कुछ कट रहा है कि नहीं टर्म्स? नहीं कट रहे हैं कोई टर्म्स, तो कोई टेंशन लेने वाली बात नहीं है। फोर ए से टू ए गया तो टू ए बचा, फोर एन डी से वन एन डी माइनस होगा तो थ्री एन डी बचेगा, और माइनस टू डी और प्लस डी होता है वो माइनस डी के इक्वल होता है, ठीक है। अब आगे और आ जाते हैं, तो एन बाई टू और यहाँ पे टू ए लिख लो और यहाँ पे three n minus one d हो जाएगा दोनों में, लास्ट में दोनों टर्म में डी कॉमन ले लेंगे हम, ठीक है ना। अब ये हमारे पास आ गया। अब जरा देखो क्या पूछा जा रहा है। अब यहां पर S two minus S one आ रहा है, S two minus S one, S two minus S one का थ्री टाइम्स अगर हम कर दें, ठीक है। अब देखो now three times of S two minus S one अगर हम करते हैं तो वह जो हमारा है ना एस थ्री के बराबर आना चाहिए, और एस थ्री ऑलरेडी आपने निकाला हुआ है यहां पर, ठीक है। तो चलो भाई थ्री टाइम्स करो, तो थ्री और S two minus S one का वैल्यू आ रहा था एन बाई टू, और यहां पे क्या आ रहा था टू ए एंड प्लस आ गया three n minus one a d आ गया। तो मतलब ये आ गया थ्री एन बाई टू और ये आ गया आपके पास टू ए यहां पर आ गया टू ए एंड प्लस क्या आ गया three n minus one d आ गया। आप चेक करो किसके बराबर आ रहा है। एस वन क्या था आपका, एस वन हमारा S three, sorry S three, S three यही तो था। देखो चेक करो आप, three n two a plus three n minus one d था, दैट मीन्स कि दिस इक्वल्स टू क्या होगा, एस थ्री के इक्वल हो जाएगा, यानी कि three n bracket S two minus S one जो होगा वो एस थ्री के इक्वल हो गया। इस तरीके से हम प्रूव कर लेंगे, बिल्कुल ही सिंपल क्वेश्चन है, बस वेरिएबल ज्यादा इसलिए थोड़ा दिमाग लगाना पड़ेगा हमें।